उत्तर प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से खान पान की चीज़ों में तमाम मिलावट होती हुई दिखी और ये मिलावट कोई सामान्य मिलावट नहीं, अपशिष्ट चीज़ों की मिलावट जैसे थूक हुआ, पेशाब हुआ, ऐसे तमाम वीडियोस वायरल हुए। इसके बाद मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने इन तमाम घटनाओं का संज्ञान लेते हुए एक बड़ी बैठक उत्तर प्रदेश में की। उसके बाद पूरे उत्तर प्रदेश के जो भी होटल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, खान पान की चीज़ें वाले जो जगहें हैं, चाहे वो ढाबों की बात की जाए, चाहे ठेले खुमचों की बात की जाए, उन सभी जगहों को लेकर के एक दिशा निर्देश जारी किया है और कहा गया है कि सभी लोग जो भी इस तरीके खान पान से चीज़ों से जुड़े हुए व्यापार में हैं, वो अपनी अपनी दुकान के सामने अपनी दुकानों का नाम लिखें, कौन संचालक है उसके बारे में बताएं, कौन कौन काम कर रहा है उसके बारे में बताएं। ये तमाम जानकारियां लोगों को देनी है। ग्लव्स पहनना है, मास्क पहनना है, ये चीज़ें सीएम के द्वारा निर्देशित किया गया है। आ, मैं इस वक्त लखनऊ में आ, जो दैनिक जागरण चौराहा है वहाँ पर मौजूद हूँ और दैनिक जागरण चौराहे के पास यहाँ तमाम जो खान पान की जो दुकानें हैं वो एक लाइन से मौजूद हैं। और हम अलग अलग दुकानों के अगर मैं वहाँ पर बात करूँ तो देखिए, एक सामने बिरयानी की दुकान है जहाँ लिखा है आसिफ बिरयानी कॉर्नर, मुरादाबादी हैदराबादी बिरयानी, उसके बगल में अरमान्स किचन है। यहाँ दूसरी तरफ में एक और बिरयानी की दुकान है। अगर अगल और थोड़ा बगल में चलें तो एक देसी किचन है जहाँ पे सामान्य खाना लोगों को मिलता है। दूसरी तरफ तारुश रेस्टोरेंट है। तो ये तमाम जो खाने पीने की चीज़ें हैं उसकी दुकानें यहाँ एक तरफ से हैं। किस तरीके की व्यवस्था है वो हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। ये लोग जो यहाँ खाना बना रहे हैं, आप सामने देखेंगे जो शख्स हैं यहाँ खाना बना रहे हैं, उन्होंने मास्क तो फ़िलहाल पहन रखा है, पहली चीज़ तो दिखी है, लेकिन उनके हाथ में अभी फ़िलहाल ग्लव्स नहीं है जो उस बारे में कहा गया। हालांकि दूसरे शख्स उन्होंने मास्क और ग्लव्स दोनों पहन रखा है। ये देखिए खान पान की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर सब बनाई और जो है वो की जा रही हैं। दुकान के जो मालिक हैं उनसे भी बातचीत करेंगे और समझेंगे। सर, क्या शुभ नाम है आपका?
कमलेश भार्गव।
कमलेश जी, जो सीएम का आदेश आया आपने सुना पढ़ा?
हाँ, वो तो पड़ा है, आदेश तो ठीक है, मगर जो ये ठेले लगते हैं इन लोगों का कैसे वेरिफिकेशन होगा? इनको इन लोगों का लाइसेंस, ये मास्क लगाते नहीं, आज ठेला लग रहा है कल नहीं लग रहा है, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? हम लोग तो चलिए साफ सफाई मास्क भी लगा रहे हैं,
ठेले वाले पर आपसे भी बात करेंगे, आपकी पहले बात कर लेते हैं। आपने उसके बाद आदेश के बाद क्या क्या किया आपने लोगों को? हमने देखा मास्क तो लोग पहने,
मा, मास्क लगा दिए, अब वो नेम प्लेट की बात है, वो बनने दी है, एक दो दिन में बन के आ जाएगी तो लगा देंगे।
उसमें नेम प्लेट में आपका नाम, रेस्टोरेंट मालिक का नाम और भी जो लोग यहाँ काम कर रहे हैं,
जो जो मेन लोग हैं उनके नाम होंगे, कुछ लोग ऐसे हैं जो आते हैं और चले जाते हैं, नीचे का जो कर्मचारी आते हैं चार दिन किए छः दिन किए तो उनके तो नाम हम दिखा नहीं सकते हैं, एक वो प्रॉब्लम ज़रूर फंसेगी।
वो प्रॉब्लम तो तो यहाँ मेन मेन आप किसके किसके नाम लगवा रहे हैं?
मेन शेफ के हैं, वेटर हैं, उनके प्रोपराइटर का नाम ये हो जाएंगे।
अच्छा, और सबको मास्क और ग्लव्स की व्यवस्था आपने करा दी है।
हाँ हाँ, मास्क और ग्लव्स पूरे मिल गए, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, पर ये जो घटनाएं हुई, इन घटनाओं पर आप कैसे देखते हैं? क्योंकि लोगों ने जिस तरीके से मिलावट करी, अपशिष्ट चीज़ों की, थूक मिलाया, पेशाब मिलाया, ये एक मा, मानवीयता के
ये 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 मान्यता बहुत गलत है। ये सोच जो जिसकी भी है वो बहुत गलत है। खाने पीने की चीज़ों में ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। खाने में चीज़ों चीज़ों में शुद्धता होनी चाहिए। जब तक शुद्धता नहीं होगी तो कौन खाने आएगा।
बिल्कुल, तो बिल्कुल जब तक शुद्धता नहीं होगी तब तक कौन खाने आएगा। ये देखिए दुकान में कुछ लोग अंदर खा पी भी रहे हैं, उनके पास भी चलेंगे और बातचीत करेंगे। चाचा यहाँ आप लोग खाना खाने आए हैं, आपसे आपका दो मिनट लूँगा, आपका शुभ नाम बता दीजिए।
अशोक कटारिया।
अशोक जी, ये बताइए, जैसे अभी सीएम ने दो दिन पहले आदेश दिया है खाने पीने की दुकानों पर जब आप जाएं तो वहाँ लोगों के नाम लिखे हों, कौन कौन काम कर रहा है, मास्क पहने हों, ग्लव्स पहने हों, इस तरीके की बात कही गई है, क्योंकि हमने कुछ दिनों पहले देखा कि खाने में मिलावट जैसी कुछ चीज़ें हुई, कोई थूक मिला रहा है, कुछ इस तरीके की चीज़ें हो रही, तो ये जो आदेश आया इसके बाद आप कैसे देखते हैं, आदेश ठीक है ये?
नहीं, ये ठीक है, मास्क मुस्क बांधे हुए। हाँ हाँ, मास्क बांधे हुए, बाकी नाम तो नहीं लिखे कहीं।
हाँ, नाम तो वो कह रहे हैं कि एक दो दिन में लिखवाएंगे,
हाँ, नाम नहीं लिखे, मास्क बांधे हुए।
पर ये आदेश आपके हिसाब से ठीक है, ये अच्छा है?
ठीक है, ठीक है, अच्छा, हाँ बिल्कुल।
बिल्कुल, तो ये आदेश इनके हिसाब से ठीक है। एक और शख्स भी बैठे हुए हैं, आप भी यहाँ ऑर्डर दिए खाने बैठे हैं?
हाँ।
जो आदेश आया है कि जहाँ भी आप जाएं खाने पीने, वहाँ पे दुकान पे उनका नाम लिखा हो, जिससे आप जान सकें, पहचान सकें कि आप किसकी दुकान में जा रहे हैं खाने, इस तरीके का जो आदेश है आप कैसे देखते हैं, शुद्धता को लेकर के या किस तरीके से आप? सही आदेश?
जी, बिल्कुल सही आदेश है।
सही आदेश,
आदेश सही है कि जहाँ हम जाएँ पहले नाम और सब जानकारी देखें, उसके बाद शुद्धता देखें, तब हम खाएँ। सही सर।
बिल्कुल। तो ये आदेश जो कस्टमर हैं उन्होंने बताया कि आदेश ठीक है। कुछ और भी दुकानें हैं अगल बगल में, क्योंकि हम जहाँ हैं वहाँ ढेर सारी दुकानें अगल बगल में हैं, हम और भी दुकानों पर चलेंगे और समझने की कोशिश करेंगे लोगों को। सामने की तरफ में हमने आपको पहले ही दिखाया था कि जो बिरयानी की दुकान है वो यहाँ पर है, वो किस तरीके से इस आदेश को देखते हैं, कैसे पालन करेंगे, क्या कहना है। आपकी शॉप है ये, क्या शुभ नाम है?
राम बाबू जायसवाल।
राम बाबू जी, जो सीएम का आदेश आया, आपने सुना वो आदेश, क्या है आदेश?
हाँ सर, आज आए थे, उन्होंने कहा था मास्क और ग्लव्स पहने, हम आज तो है नहीं, कल ले आएंगे सर, आज के लिए माफ़ी कर दीजिए।
हाँ, अच्छा, आप कल ले आएंगे। अरे कोई नहीं, आप मतलब आपको आदेश पता चल गया।
हाँ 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 पता जी।
अच्छा अच्छा, एक और बात कही गई है, दुकान में किसकी दुकान है, नाम प्रोपाइटर का, कौन काम कर रहा है उसका नाम, तो ये सब कुछ भी करवाना है।
हाँ जी, करवाना है। फूड कह रहे फूड लाइसेंस का डिस्प्ले कीजिए और जिसका
हम्म और बाकी कौन कौन काम कर रहा है उनका नाम वाम भी लिखने के लिए बोला।
जी हाँ, नाम भी लिखने के लिए बोला।
अच्छा, और ये भी कहा गया है कि सी सी टी वी कैमरे भी लगवाएं, जो भी लोग चीज़ें हो रही हैं, तो आप सी सी टी वी कैमरे वैमरे भी लगवाएंगे?
अभी तो पैसा नहीं है लेकिन लगवा लेंगे सर।
ऐसा नहीं है लेकिन लगवाएंगे।
हाँ सर।
बाकी आदेश आपको लगता है कि आदेश ठीक है? ये आदेश
हाँ बिल्कुल ठीक है, जैसा प्रशासन का वैसा सहयोग तो करना ही पड़ेगा।
जो घटनाएं हुई पिछले दिनों, लोगों ने खानों में तमाम ऐसी चीज़ें मिलाई जो कोई थूक मिला रहा है, कोई पेशाब मिला रहा है, इस तरह की घटनाएं सुन के मन कहीं आहत होता है, क्योंकि आप लोग खाने के व्यापार को
हाँ बिल्कुल, ऐसा नहीं होना चाहिए।
ऐसा नहीं होना। बिल्कुल, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कुछ और भी लोग हैं, आ, आप यही काम करते हैं?
जी सर।
कोई बात नहीं, आप बता दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आप यही काम करते हैं।
जी सर। जी सर।
तो अब कल से ग्लव्स पहन के मास्क लगा के देंगे सबको सामान सामान
जी जी। जी सर।
बिल्कुल, तो देखिए ग्लव्स पहन के, मास्क पहन के सबको सामान देंगे। कुछ और भी दुकानें हैं यहाँ और लोग भी हैं, कुछ लोग अंदर खा पी भी रहे हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे और समझेंगे। दो मिनट ले सकता हूँ आपका? दो मिनट। आपका शुभ नाम?
रिजवान।
रिजवान भाई, दो दिनों पहले सीएम ने एक आदेश दिया है कि जो भी दुकानें हैं उन दुकानों को, अब उन दुका, उन दुकानदारों को दुकान के सामने अपना नाम और कौन उसमें काम कर रहा है उसका नाम, जो भी लोग हों, ग्लव्स पहने, मास्क पहने, इस तरीके की चीज़ों का आदेश दिया है। आप कैसे देखते हैं, आदेश ठीक है?
हाँ सही है।
सही है, नाम लिखा होना चाहिए, तो उससे क्या फ़ायदा क्या नुकसान, आपको क्या लगता है क्या बेहतरीन होगा?
बिल्कुल। फ़ायदा क्या है, नाम है तो उसमें बुराई क्या है। बिल्कुल।
अच्छा, कुछ चीज़ें हमने देखा, आप लोग खाना खा रहे हैं लेकिन एक मिनट आपका लूँगा कि जैसे कुछ लोग खानों में कुछ चीज़ों की मिलावट कर दे रहे थे, कई वीडियोस वायरल हुआ, आपने भी सोशल मीडिया पर देखा होगा। वो इंसान के तौर पर मतलब कितना बुरा लगा आपको सुन करके, देख करके वो चीज़ें?
बहुत ख़राब है, हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्थ हेल्थ बहुत ज़रूरी है। अब इस चीज़ का हम सबको ध्यान देना चाहिए।
जो आदेश है वो बेहतर है वो।
हाँ, बिल्कुल बेहतर है।
बिल्कुल बेहतर है।
बिल्कुल, तो देखिए जो लोग हैं जो यहाँ खाने पीने के लिए लोग आए हुए हैं, उनका भी ये कहना है कि आदेश अच्छा है और इस तरीके की चीज़ों का फैसला जो है वो होना चाहिए। हालांकि अभी आ, कुछ जगहों पर मास्क और ग्लव्स जैसी चीज़ें दिख रही हैं, हालांकि सामने की दुकान पर आप देखेंगे तो वो अभी चीज़ें मास्क और ग्लव्स जैसी चीज़ें नहीं हैं। लेकिन आज इनके लोगों का कहना है कि जो एफ एस डी ए की जो टीम थी वो आज आई थी और इन सभी लोगों को एक तरीके से आगाह किया है कि आप सभी लोग मास्क पहने, ग्लव्स पहने, कैमरे लगवाएं और जो भी लोग काम कर रहे हैं उनके बारे में जो जानकारी है वो जानकारी दें। पर उसमें सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस तरीके के व्यापार में जो लोग जुड़े होते हैं, कई बार कई ऐसे कारीगर होते हैं जो आते हैं, कुछ दिनों काम करते हैं और फिर चले जाते हैं, उसमें कितनी बार नाम रखे जाएंगे, कितनी बार नाम बदले जाएंगे, ये बड़ा सवाल है। वहीं जहां पर सी सी टी वी कैमरे लगने की भी बात है तो जो छोटी पूंजी के लोग हैं उनका इस बात का कहना है कि फ़िलहाल पैसे की कमी है, लेकिन आने वाले समय में वो इस पर भी ध्यान देंगे और कैमरे लगवाने की जो प्रक्रिया है उस पर भी आगे बढ़ेंगे। पर जो मास्क, ग्लव्स और जो सफाई की बात कही गई है उस पर सभी कहीं ना कहीं उस पर हामी भर रहे हैं और सभी का ये कहना है कि ये चीज़ें होनी चाहिए और सफाई के साथ ही खान पान का जो व्यवसाय है, व्यापार है, वो आगे बढ़ना चाहिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।